Hello friends and welcome back to another video. और आज हम बात करेंगे एक New Feature के बारे में जो आप अपने फ़ोन के अंदर इनेबल कर सकते हैं, वो भी एक अपडेट करके। तो ये फीचर है दोस्तों Taplus, और ये Taplus Feature दोस्तों आप अपने फ़ोन के अंदर इनेबल कर सकते हैं। ये MIUI 12.5 का फीचर है जो आप अपने किसी भी फ़ोन के अंदर अपडेट करने के बाद यूज़ कर पाएंगे। तो ये फीचर के बारे में जानने के लिए दोस्तों आप वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा। अगर आप इसे इनेबल करना चाहते हैं, मैं आपको बताऊंगा कैसे इसे इनेबल करना है। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, वीडियो को देखते रहिए। चलिए वीडियो शुरू करें। तो वीडियो दोस्तों आपको अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलेगा, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं आए हैं तो इसी तरह की और वीडियोस के लिए चैनल को Subscribe भी कर सकते हैं, बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर सकते हैं। तो डिस्क्रिप्शन में दोस्तों Telegram ग्रुप का लिंक मिल जाएगा, वहां पर जाकर के आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि यहां पर हमें लिंक मिल जाएगा और इसका भी लिंक मैंने आपको वहीं पर दिया हुआ है, तो हम जाकर वहां से डाउनलोड कर सकते हैं और आपको इन्फॉर्मेशन भी वहां पर सारी मिल जाएगी। तो बता देता हूं मैं आपको दोस्तों MIUI 12.5, MIUI 12.5 का ये फीचर है Taplus, और अभी मैं आपको एक बार चेक करा, करा देता हूँ। स्पेशल फीचर के अंदर देखिए यहाँ पर हमें कोई भी अभी फीचर नहीं मिलता क्योंकि ग्लोबल में अभी नहीं आया है। चाइना में ये फीचर दोस्तों वर्क कर रहा है, लेकिन हम इसे इनेबल कर सकते हैं बहुत ही आसान तरीके से अपने किसी भी फ़ोन के अंदर एक अपडेट करके। तो वो करने के लिए दोस्तों आपको सबसे पहले Telegram ग्रुप से इस एपीके फाइल को डाउनलोड करना है, जो कि आठ, आठ एम बी का सिर्फ एक अपडेट है, जिसको आप जाकर के डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने के बाद दोस्तों ये देखिए यहाँ पर ये फाइल है जो कि मैंने अपने फ़ोन में डाउनलोड कर लिया है। उसके बाद आपको इसको अपडेट कर लेना है Taplus को, ताकि हम इस नए फीचर को अपने फ़ोन के अंदर इनेबल करवा पाएँ। तो अभी हम यहाँ पर इसे अपडेट कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने अपने फ़ोन के अंदर इसे अपडेट कर लिया है और जो ये फीचर है वो इनेबल हो गया है। और ये दोस्तों MIUI 12.5 का फीचर है जिसे आप अपने किसी भी फ़ोन के अंदर अपडेट करने के बाद इनेबल कर सकते हैं। तो एक बार हम इसे अब चेक करते हैं जाकर स्पेशल फीचर के अंदर, मैं आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे दोस्तों हमें Taplus मिल जाता है, और Taplus जैसे आप जाएंगे तो यहाँ पर हमने ये इस तरह से Taplus Feature को अपने फ़ोन के अंदर इनेबल कर लिया है। तो ये देखिए यहाँ पर लिखा है टर्न ऑन Taplus, और आपको यहाँ पर गेस्चर वगैरह भी मिल जाते हैं। तो अगर हम यहाँ से इसे इनेबल करते हैं, लेकिन दोस्तों ये फीचर अभी प्रॉपरली हर फोन के अंदर सही से वर्क नहीं कर रहा है। तो Taplus जैसे मैं यहाँ पर इनेबल करता हूँ, गेस्चर्स में आपको मिल जाते हैं, आपको ऐप ब्लॉक लिस्ट मिल जाती है, लेकिन दोस्तों यहाँ पर आपको सारी कस्टमाइजेशन मिल जाती है, पर अभी ये फीचर इस फोन में वर्क नहीं कर रहा है। तो यहाँ पर हम देखते हैं press and hold an item with one finger to use Taplus. Taplus is a system service that allows you are to analyse image and text by pressing and holding item in your screen in order to get, यानी कि दोस्तों इसकी मदद से हम अपने फ़ोन के टेक्स्ट और जो इमेजेस हैं उनको एनालाइज कर सकते हैं। काफ़ी कमाल का फीचर है, लेकिन पहले तो ये इंस्टॉल भी नहीं हो रहा था एपीके, लेकिन अब ये इंस्टॉल भी हो रहा है और कुछ दिन में ये वर्क भी करने लग जाएगा। तो अभी इस फ़ोन में ये वर्क नहीं कर रहा। और मैंने दोस्तों इसको एक और फ़ोन के अंदर अपडेट करके देखा, इसमें भी हमने इसी तरह से एपीके को डाउनलोड करा है। डाउनलोड करने के बाद अभी हमने इसको इंस्टॉल कर लिया है। इंस्टॉल करने के बाद ये फीचर दोस्तों आ गया इस फ़ोन के अंदर। मैं आपको दिखाता हूँ स्पेशल फीचर के अंदर, और Taplus में यहाँ पर भी हमने इसमें भी इनेबल कर लिया है turn on Taplus, but ये यहाँ पर अभी वर्क नहीं कर रहा है Taplus Feature. तो इसमें भी दोस्तों हमें गेस्चर मिल जाते हैं जहाँ से हम इसको सेट कर सकते हैं और ऐप ब्लॉक लिस्ट मिल जाती है। तो वैसे दोस्तों ये फीचर देखने में और दिखाने में काफ़ी ज़्यादा कमाल का लग रहा है, और कुछ दिन पहले तक तो दोस्तों ये इंस्टॉल भी नहीं हो रहा था फ़ोन के अंदर और एरर हो जा रहा था, लेकिन अब ये इंस्टॉल भी हो रहा है और फीचर सपोर्ट भी कर रहा है। स्पेशल फीचर के अंदर Taplus भी आ रहा है, लेकिन अभी ये फीचर फ़ोन में सही से वर्क नहीं कर रहा है। तो ये दोस्तों हो सकता है कुछ अपडेट्स के बाद या कुछ दिन के बाद ये इस फ़ोन में या हर किसी फ़ोन के अंदर वर्क करने लग जाए, और चाइना में बहुत ही अच्छे से वर्क कर रहा है। और अगर आप इस फीचर को ट्राई करते हैं, डाउनलोड करते हैं, तो प्लीज़ मेरे को कमेंट करके जरूर बताना कि आपके फ़ोन में ये फीचर वर्क कर रहा है या फिर नहीं कर रहा है। हो सकता है आपके फ़ोन में ये फीचर वर्क कर जाए। तो एक बार मैं आपसे कहना चाहूँगा इसको ट्राई कीजिए और अपने फ़ोन में अपडेट जरूर कीजिए। तो दोस्तों I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलेगा। चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कर लो, और मैं मिलता हूँ फिर आपसे एक और नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।